कि स्टूजेंट आपको मताएंगे कि गूगल फॉर्म में फाइल कैसे अपलोड करनी है तो उसके लिए आपको जो क्लास को लिंक दिया गया है गूगल फॉर्म वाला पहले आप उपन कर लेंगे यह देखिए फिर आप अपने नाम और यह आप जो बाकी कोशन सॉल वाल करते हैं इसी question है 2 plus 2 आप अधिना solve कर लिए जिस question में आपको यह आप add file लिकना है मतलब आपको question copy में solve करना है और फिर उसके बाद इसमें add करना है तो उसके लिए आप क्या करें गए पहले question copy में solve कर लीजिए फिर उसका फोटो गिंच लीजिए किसी वाइट पिपर में सॉल्व करके फोटो गिंच लीजिए फोटो पहले गिंच के रखिए अब उसके बाद ने आप यहां पर अपलोड फाइल करनी है तो यहां पूछ रहा है उसका प्लोड फाइल फ्रॉम यू डिवाइस यह बीच में तो इसको क्लिक करेंगे यह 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 आपने क्लिक किया तो आपको यहां पर तीन आप्सन बता रहा है कैमरा, कैमरा रिकॉर्डर और यह पाइल खांगे क्लिक करेंगे तो तुरंट के तुरंट अभी वह फोटो तो आपने पहले से फोटो घंच करे रखी है न वह अपलोड होगी तो हमने फाइलस में हम आपको 軸ाद करके दिखाते है वा समने क्लिक के वाइक इसमें कि रिष्यूंट में सबसे रिष्यूंट में अभी आपने सब्सक्राइब इस फोटो की चाहोगा ना बस उसको किलिक कर दिया यह समने क्लिक कर दिया अभी जाए ओपर में एक आ गया एक आगया अप्लोड के नीचे दिखा रहा है फिर उसी नीचे ठीक दिखा रहा एड एनदर फाइल अगर आपका दो पेज हैं उसको तो एड एनदर फाइल भी कर सकते हैं और चाहें तो आप यहां से अप्लोड भी कर सकते हैं अगर एक ही फाइल हो तो तो मैंने एक और फाइल अप्लोड करनी है फिर वैसे हम फाइल पर ह एक option select कर लेंगे और ये हमने select कर लिया यहाँ पर दिखा रहा है अब नीचे ये upload जो blue लड़क है वो upload कर देना है तो upload करेंगे तो अभी एक lining चलेगी yes ये दिखी blue line चली ना इसका मतलब है कि उसने upload कर लिया yes अब उसके बाद आपके जो next question है उनको solve करिए या जो भी है अब लास्ट में आपको submit करना है तो important point यही था कि पहले copy में solve करके उसको file बना के रखिए और लास्ट में यहाँ आप upload आप यहाँ पर 4-5 file ले upload कर सकते हैं एक question में ही और 2-3 परने का भी हो तो भी upload कर सकते हैं ऐसी file added करके so thank you and keep watching yes yeah